पंद्रह अगस्त के मौके पर पूरे देश भर में लोगों ने अपनी घर पर जंडा लगाया था आजादी के चुशन के बाद अब जिम्मेदारी है कि लोग रास्टिय धोश का सम्मान करें और तरंगे को फिर से सम्मान जनक रखा जाए दरसल जिस तरह से जंडा रोहन करने के कई नियम होते हैं उसी तरह अब जंडे को रखने उतारने के भी कई नियम होते हैं ऐसे में आज हम आपको बता रहे हैं कि आपको अपने घर पर लगे जंडे को किस तरह उतारना चाहिए और किस तरह से इसे रखना चाहिए भारतिय जंडा सहिता के अनुसार अगर आपको लगता है कि जंडा फट गया है या फैराने लायक नहीं है तो इसे दफना दे या फिर जला दे इस बात का खास ख्याल रखा जाए कि नेशनल फ्लेग का अपमान नहों इसके अलावा कई संगठन जंडा बापस लेने की मुहीम चला रहे हैं तो अगर आप ऐसा करना चाहें तो उन्हें भी दे सकते हैं जंडे को दफनाने के लिए उसे पहले एक बॉक्स में रखें और सम्मान के साथ शांती पूर्ण माहौल में दफना दें मगर इसे कश्रा दान या फिर अन जगहों पर न फैके अगर आपको लगता है कि आपका जंडा सही है और इसे दुबारा फिराया जा सकता है तो इसे अपने पास समेट कर रख लें इसे समेटने का तरीका होता है कि जिसमें जंडे को लंबवत के सरीया और हरे रंग की पट्टी को सफेद के पीछे कर दें फिर अशोक चक्र के दोनों तरफ के हिस्से को पीछे कर दें यानि जब आप जंडा समेटेंगे तो आपको सिर्फ च कर दिखाई देगा इस तरह जंडे को समेट कर कोई भी सुरक्ष चितिस्तान पर रख दें यह आपकी जिम्मेदारी है कि आपके घर में यह आसपास जंडे का अपमान नहों अगर कोई जंडे का अपमान करते हुए या उसका दुरुपियों करते हुए पाया जाता है तो उ साल तक की सजा होती है अगर आपको भी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें